करते हैं आपका चैप्टर नंबर वन की एक्सरसाइज नंबर 1.3। ये आपके इस चैप्टर की लास्ट एक्सरसाइज है। इसके पहले की वन और टू दोनों एक्सरसाइज मैंने अपलोड कर दी है विद आंसर्स। अगर आप लोग ने देख ली है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं देखी तो आप लोग देख सकते हैं, प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है क्लास सिक्स MATHEMATICS करके, उसी में आपको ये सारी एक्सरसाइजेस मिल जाएंगी। तो देखिए इस वाले एक्सरसाइज में सिर्फ और सिर्फ आपके थ्री क्वेश्चंस हैं, तो इन तीनों को हम पढ़ेंगे, सॉल्व करेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपको लिखा है estimate each of the following using general rule. अब आपको जनरल रूल इस्तेमाल करके इनको एस्टिमेट करना है, राउंड अप करना है, ठीक है। चलिए इसको हम आंसर शीट पे देखते हैं ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए। देखिए अब आप इसमें क्या करेंगे, ये 730 था, इसको राउंड ऑफ करेंगे तो आपका ये 700 हो जाएगा। आपको ये नियम पता है ना, राउंड अप हम कैसे करते हैं, हमेशा याद रखिए अगर पाँच से कम होगा, एग्जाम्पल के तौर पे अगर पाँच से कम है, ज़ीरो से दस तक गिनती होती है, अगर पाँच से कम है तो हम जो भी नंबर होगा उसे माइनस कर देंगे, ठीक है। और अगर पाँच से ज़्यादा है तो जो भी नंबर होगा उसमें हम ऐड कर देंगे। अब यहाँ देखिए जैसे ये पचास से कम है, ठीक है, तो पचास से कम है तो हम इसे माइनस कर देंगे और इसे सात सौ मानेंगे, ठीक है। यहाँ आप देखिए यहाँ पचास से ज़्यादा है, नाइन्टी एट है, तो हम इसमें दो प्लस करके इसे हज़ार मानेंगे, ठीक है। अब हम इसे प्लस करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, एस्टिमेटेड क्या हो जाएगा, सेवनटीन हंड्रेड, ठीक। अब इसी तरह से यहाँ देखिए लास्ट के दो डिजिट जो है ये आपके पचास से ज़्यादा है, है ना, पचास से ज़्यादा है तो इसलिए हम इसे राउंड अप करके आठ सौ मान लेंगे। और यहाँ देखिए ये चौदह यानी पचास से कम है तो हम इसमें से जो चौदह है माइनस करके इसे तीन सौ मान लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा आंसर कितना हो जाएगा, एस्टिमेट राउंड अप अगर हम करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ पाँच तेरह, तो ये कितना हो जाएगा, आप इसे तेरह कर लेंगे, यहाँ गलत लिखा हुआ है आप इसे सही कर लेंगे, ठीक। इसी तरह से अब आप आगे देखिए यहाँ आपको, आपको दिया गया है राउंड अप में, तो यहाँ आप देख पा रहे हैं ये आपका नौ सौ है। अब तीन डिजिट देखेंगे हम, ठीक है, जैसे जैसे डिजिट बढ़ती जाएगी वैसे वैसे की डिजिट्स हम भी बढ़ाते जाएंगे। तो यहाँ देखिए पाँच सौ से ज़्यादा है ना, तो हम इसे तेरह मानेंगे, ठीक है। यहाँ आप देखिए यहाँ पे भी पाँच सौ से ज़्यादा है तो हम इसे भी बढ़ा लेंगे, दो हज़ार से तीन हज़ार कर लेंगे, प्लस कर देंगे, ठीक है ना। इसी तरह से आप यहाँ देख पा रहे होंगे, जैसे अब ये देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ आपको लास्ट की जो डिजिट है दो सौ है, ठीक है, तो आप इसे आठ ही हज़ार मानेंगे। अब यहाँ देखिए यहाँ आपके चार सौ, तो हम इसे भी इक्कीस ही मानेंगे, ठीक है ना। इस तरह से आप आसानी से कर लेंगे। अब इनके बीच में डिफरेंस निकालना है, डिफरेंस निकालना है तो हम इसमें से माइनस कर देंगे, तो अट्ठाईस में से इक्कीस गए, कितना बचा, सात बचा, ठीक। तो इस तरह से आप इसे कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं।
अब यहाँ आपको सेकंड क्वेश्चन लिखा है गिव अ रफ एस्टिमेट। अब आपको रफ एस्टिमेट करना है नियरेस्ट हंड्रेड, ठीक है, और उसके बाद आपको राउंड अप करना है टेंस के। तो चलिए इसको देखते हैं। इसमें देखिए आपको एक दो तीन चार चार क्वेश्चन दिए गए हैं, इसको भी देखते हैं। अब आप देखिए यहाँ आपको पहला दिया गया था third four hundred thirty nine, तो ये थर्टी नाइन जो फिफ्टी से कम है इसलिए हम इसे फोर हंड्रेड मानेंगे। यहाँ थर्टी फोर भी कम है तो हम इसे भी थ्री हंड्रेड मानेंगे, ठीक है। इसके बाद ये आपका ये भी कम है सत्रह है तो इसे भी हम तीन सौ मान लेंगे, ठीक है। लास्ट में मतलब हमें एक दो तीन चार ऐसे डिजिट नहीं रखने, हमें लास्ट में ज़ीरो ही रखने हैं, ठीक। फिर हम उसे जोड़ लेंगे, यहाँ डिफरेंस करना है तो माइनस कर देंगे, जिसमें जो करना है उसके अकॉर्डिंग हम कर लेंगे, ठीक है। तो आपको इसमें मेनली जो करना है वो क्या करना है बेटा, आपको एस्टिमेटेड करना है, यानी कि उसके बराबर में उसको लाना है, ठीक। जैसे कि अब ये है, इसमें जो लास्ट में डिजिट है ना इसको आपको चेंज करना है, तो चौंतीस है तो हम इसे सात सौ बना लेंगे, यानी सात सौ चौंतीस है ना, चौंतीस हम किसी को दे देंगे और कहेंगे भाई हमें सात सौ ही रहने दो, क्योंकि चौंतीस रुपये खुले हम कहाँ लेते घूमे, है ना। अब इसे निन्यानवे तो हम इसे छः सौ बना लेंगे, कहेंगे पाँच सौ निन्यानवे नहीं है, एक रुपया हमें दे दो और छः सौ रुपये ही कर लो, ठीक है ना। तो इस तरह से ये आपके एस्टिमेटेड वैल्यूज़ कहलाती हैं। कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए यहाँ आपको क्वेश्चन नंबर थर्ड में दिया गया है कि आपको यहाँ पे प्रोडक्ट निकालना है, यानी एस्टिमेटेड वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई करना है। तो आप क्या करेंगे, पहले इनको एस्टिमेटेड करेंगे और उसके बाद इनकी मल्टीप्लाई करेंगे। तो चलिए देखते हैं। अब देखिए आप, ये आपकी डिजिट थी, अब इसको देखिए सेवेंटी एट है तो ये फिफ्टी से ज़्यादा है तो हम इसे सिक्स हंड्रेड मान लेंगे। यहाँ पे ये देखिए ये भी फिफ्टी से ज़्यादा है तो इसे हम टू हंड्रेड कर देंगे, ठीक। अब इनकी वैल्यूज़ निकालेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए ये आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा, दो ज़ीरो ये, दो ज़ीरो ये, चार ज़ीरो ये लग गए और छः दूनी बारह। आई बात समझ में। इसी तरह से नेक्स्ट में आप देखिए यहाँ पे आपको एट्टी वन है तो हम इसको टू हंड्रेड एटी वन है, है ना, तो टू हंड्रेड है, फाइव हंड्रेड तो नहीं है तो इसलिए हम इसे फाइव थाउजेंड मान लेंगे। ऐसे देखिए यहाँ पे भी फोर हंड्रेड है, ठीक है, तो हम थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड इसे मान लेंगे, ठीक। उसके बाद इसको भी मल्टीप्लाई करके इसका भी प्रोडक्ट निकाल देंगे। नेक्स्ट आप देखिए यहाँ पे आपको जो दो क्वेश्चन और दिए गए उसके अकॉर्डिंग भी आप ऐसे ही करेंगे। देखिए ये टू हंड्रेड नाइन्टी वन है, ठीक है, तो इसको नाइन्टी वन है क्योंकि तो हम इसे थ्री हंड्रेड मान लेंगे और यहाँ फिफ्टी टू है इसको हम सिक्स हंड्रेड मान लेंगे, ठीक है ना। तो क्यों, क्योंकि ये ज़्यादा करीब की तरफ होते हैं, ठीक। यानी हम मानते हैं कि अगर कोई चीज़ पाँच से ज़्यादा कम है तो हम उसे माइनस कर देंगे, पाँच से ज़्यादा है तो उसे प्लस कर देंगे। अब पाँच ऐसी पाँच से पचास हो जाता है, फिर पाँच सौ हो जाता है, फिर पाँच हज़ार हो जाता है, ये ऐसे ही बढ़ता रहता है, ठीक है। अब अगला देखिए इसी तरह से यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये ट्वेंटी नाइन है तो हम इसे थर्टी मान लेंगे और यहाँ पे फिफ्टी है, नाइन टू हंड्रेड फिफ्टी है तो हम इसे क्या मान लेंगे, टेन थाउजेंड कर लेंगे और इस तरह से कर देंगे। तो एस्टिमेट में आपको ज़ीरो के पास लेके आना होता है और उसके बाद उसे सॉल्व करना होता है। तो इसे आप लोग कर सकते हैं आसानी से, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आज की वीडियो को अब हम यही ख़त्म करते हैं।
इस वीडियो के साथ आपका चैप्टर नंबर वन कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी जो आपका चैप्टर नंबर टू है उसको पढ़ाएंगे। एक एक एक्सरसाइज एक एक वीडियो में बनाई जाएगी, क्योंकि कुछ एक्सरसाइज में क्वेश्चन कम होते हैं। तो देखिए वीडियो भी आपकी ये छः सात मिनट की ही हुई है, लेकिन कुछ एक्सरसाइज जिसमें बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं तो उसकी वीडियो आपकी बीस मिनट तक भी पहुंच जाती है। इसलिए हम हर वीडियो में एक एक एक्सरसाइज को ही सॉल्व कराएंगे ताकि आपके ऊपर प्रेशर भी ना हो और आपको अच्छे से समझ में आए। चलिए, तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो में कमेंट्स करके बताएं कि आपको कितना समझ में आया। अगर कोई डाउट होता है तो आप उसको भी कमेंट करेंगे, मैं आपकी डाउट क्लियर करने की जो वीडियो बनाऊंगी वो सारी संडे को बनाई जाएंगी आपकी क्लास के अकॉर्डिंग। ओके, चलिए तो आज की वीडियो यहीं खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.